मैं आपको बता रही थी आउट ग्रुप जो एनिमल होता है वो वह स्पीशीज़ है जिसके पास मोर एंसेस्ट्रल कैरेक्टर है with respect to other organisms being compared. यहाँ पर मोलस्का जो है इसके पास मोर एंसेस्टर कैरेक्टर्स हैं, इसके पास ना सेगमेंटेशन है, ना एक्सोस्केलेटन है और ना ही डिटेरोस्टोम कैरेक्टर है। सेगमेंटेशन भी अर्जित किया हुआ कैरेक्टर है जो कि समय अंतराल में एनेलिडा ने अर्जित की, और फिर यही जो सेगमेंटेशन का कैरेक्टर है ये आगे आर्थ्रोपोडा, इकाइनोडर्मेटा और हायर एनिमल्स में भी देखने को मिलता है। तो हम ये कह सकते हैं the closeness of a clade in the diagram, यहाँ पर आर्थ्रोपोडा और इकाइनोडर्मेटा ये दोनों पास पास हैं, क्लोज हैं। The closeness of the clade in the diagram indicates the number of characters shared by the animals. Here, echinoderm and arthropoda, they share maximum number of derived characters and also they share the more recent common ancestor. जहाँ पर आर्थ्रोपोडा और इकाइनोडर्मेटा की जो विभाजन है हम देख सकते हैं जहाँ से वी बन रहा है, कॉमन एंसेस्टर्स दोनों का एक है, जहाँ से आर्थ्रोपोडा शाखित हुआ और आगे इकाइनोडर्मेटा शाखित हुआ। तो वो बिंदु जहाँ से ये दो शाखाएँ निकल रही है, एक आर्थ्रोपोडा के लिए और एक इकाइनोडर्मेटा के, तो ये नोड या गांठ रीसेंट कॉमन एंसेस्टर यानी सबसे नवीनतम जो एंसेस्टर है उसको प्रदर्शित करता है। जैसे मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि जिस बिंदु से ये शाखाएँ उत्पन्न होती है वो बिंदु नोड कहलाते हैं और नोड एंसेस्टर को रिप्रेजेंट करता है, यानी दो जीवों का जो पूर्वज है उसके बारे में ये बात करता है। तो हम कह सकते हैं कि आर्थ्रोपोडा और इकाइनोडर्मेटा में मैक्सिमम शेयर्ड कैरेक्टर्स हैं। कौन-कौन से कैरेक्टर? सेगमेंटेशन, एक्सोस्केलेटन का होना और मोस्ट रीसेंट एंसेस्टर इसमें है, यानी echinoderm and arthropoda they share more recent common ancestor than with any other groups जो कि बाहर हैं, तो नीचे की तरफ हैं, और they share most derived characters यानी सबसे ज़्यादा अर्जित कैरेक्टर्स जो है ये दोनों ही शेयर करते हैं।
अब फाइलोजेनेटिक ग्रुप जो हैं टेक्सास के, इसको हम तीन कैटेगरी में हम कहते हैं। पहला मोनोफाइलेटिक ग्रुप, दूसरा पॉलीफाइलेटिक ग्रुप और तीसरा पैराफाइलेटिक ग्रुप। इससे पहले कि मैं आपको ग्रुप के बारे में बताऊं, मैं आपको क्लेड के बारे में बताना चाहती हूँ। क्लेड जो है उससे ही हमारा क्लैडोग्राम बनता है। और अगर हम क्लेड की परिभाषा दें तो definition of clade is like this. A clade is a group of organism that has evolved from a common ancestor. इसको मैं रिपीट करती हूँ। What is a clade? A clade is a group of organisms that has evolved from a common ancestor. यानी कि वे प्राणी जो एक समान पूर्वज से विकसित हुए हैं व समान लक्षण प्रदर्शित करते हैं, उन्हें एक समूह से वर्गीकृत किया जाता है जिसे क्लेड कहते हैं। और क्लेड के द्वारा ही क्लैडोग्राम का निर्माण होता है। तो ये जैसे मैं आपको बता रही थी, क्लैडोग्राम के अंदर रूट जो है वो एंसेस्टर जो है मोस्ट ओल्ड एंसेस्टर जिसको नीचे ही नीचे रखा जाता है वो है। फिर उसके बाद जब उसमें से डिराइव्ड कैरेक्टर्स अर्जित किए एनिमल्स ने तो फिर ये शाखा बनी और फिर एनिमल ने डिराइव किए अपने कैरेक्टर्स, अर्जित किए कैरेक्टर्स, तो नोड जो कि एक और एंसेस्टर है वहाँ से फिर विभाजन हुआ और ये जो नोड है ये रीसेंट एंसेस्टर कह सकते हैं, रीसेंट कॉमन एंसेस्टर कह सकते हैं, यानी नवीनतम जो पूर्वज है। और यहाँ से फिर शाखा बनी और ये शाखा आगे फिर एक नोड के द्वारा, यानी फिर ये एक रीसेंट कॉमन एंसेस्टर है और इस कॉमन एंसेस्टर से फिर कैरेक्टर्स अर्जित करते हुए दो प्रकार के स्पीशीज़ बने। तो ये क्लेड है जहाँ पर ऑर्गेनिज्म और जो कि कैरेक्टर्स समान कैरेक्टर्स को शेयर करते हैं और जो कि मोस्ट रिसेंट कॉमन एंसेस्टर द्वारा नवीन कैरेक्टर के अर्जित करने पर बने हैं। तो हम कह सकते हैं कि क्लेड क्या है? Clade is a group of organism that has evolved जो कि विकसित हुए हैं फ्रॉम अ कॉमन एंसेस्टर, यानी कि वे प्राणी जो एक समान पूर्वज से विकसित हुए हैं, समान लक्षण प्रदर्शित करते हैं, उन, उन्हें एक समूह में वर्गीकृत किया जाता है जिसे क्लेड कहते हैं। ये एक और क्लैडोग्राम है जिसमें जो वर्टिब्रेट्स हैं उनके अंदर कैसे कैसे समय अंतराल में कैरेक्टर्स अर्जित करते हुए शाखित हुए, डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिजम्स का डेवलपमेंट हुआ, ये इस क्लेडोग्राम के द्वारा दर्शाया गया है। इसमें माउस और चिंपैंजी मोस्ट कैरेक्टर्स शेयर करते हैं, डिराइव्ड कैरेक्टर्स। ये जो छोटी-छोटी लाइनें हैं एवोल्यूशनरी लीनिएज के ऊपर, ये डिराइव्ड कैरेक्टर्स यानी समय अंतराल में अर्जित किए हुए कैरेक्टर्स हैं। और माउस और चिंपैंजी सबसे ज़्यादा शेयर्ड कैरेक्टर्स शेयर करते हैं, डिराइव्ड कैरेक्टर्स शेयर करते हैं। और इनमें इनका जो विभाजन है ये मोस्ट रिसेंट कॉमन एंसेस्टर द्वारा हुआ है। ये एक और क्लैडोग्राम है जिसमें वर्टिब्रेट्स के बारे में बताया है किस प्रकार से सिंपल कार्टिलेजिनस फिश के द्वारा, जिसमें ये आ, सभी कैरेक्टर्स, सभी एनिमल्स जो हैं उनमें वर्टिब्रेट का गुण पाया जाता है। फिर समय अंतराल में एक नया कैरेक्टर उत्पन्न हुआ जो कि था बोनी स्केलेटन, जो हमारी शार्क में नहीं है। शार्क का स्केलेटन कार्टिलेजिनस होता है यानी उपास्थि का बना होता है। और बाकी जितने भी जीव हैं, फिन, ray finned fish, amphibians, primates, rodents, crocodile, birds, इन सभी में वर्टिब्रेट प्रेजेंट है, साथ के साथ ही बोनी स्केलेटन होता है। फिर समय अंतराल में फिर नया कैरेक्टर अर्जित हुआ जो कि था चार लिम्ब यानी फोर लिम्ब्स की उपस्थिति, चार पैरों की उपस्थिति, जो कि फ़िश के अंदर नहीं है और एम्फीबियंस के अंदर और एम्फीबिया से ऊपर जितने भी जीव हैं उन सभी में पाई जाती है। प्राइमेट्स, मैमल्स, क्रोकोडाइल, बर्ड्स इत्यादि। यहाँ पर हम देखेंगे, ध्यान देने की बात यह है कि केवल जंतुओं द्वारा लक्षणों की भागीदारी ही काफ़ी नहीं होती है, क्योंकि वास्तव में कई जंतु समान लक्षण के भागीदार तो होते हैं पर वो एक समूह में वर्गीकृत नहीं किए जा सकते। उदाहरण के लिए जेलीफिश, स्टारफिश और मनुष्य। जेलीफिश इनवर्टिब्रेट है, जो कि फाइलम सिलेंट्रेटा में आता है, स्टारफिश इकाइनोडर्मेटा में आता है और मैन ये वर्टिब्रेटा में आता है, ठीक है। स्टारफिश और जेलीफिश इनवर्टिब्रेट हैं, पर यदि हम इन तीनों को देखें तो तीनों में से दो कौन से नज़दीक हमें प्रतीत होते हैं? जेलीफिश और स्टारफिश। क्यों? क्योंकि दोनों ही जल में रहते हैं और दोनों ही इनवर्टिब्रेट्स हैं। लेकिन और तीसरा इनमें क्या कैरेक्टर है? दोनों में ही रेडियल सिमेट्री पाई जाती है। परंतु हम इन लक्षणों के आधार पर जेलीफिश और स्टारफिश को पास पास क्लेडोग्राम में नहीं रख सकते। यहाँ पर उद्विकासीय संबंध को ये जो कैरेक्टर्स हैं वो नहीं दर्शा रहे हैं। उद्विकासीय संबंध को प्रदर्शित करने वाला कौन सा कैरेक्टर है? ड्यूटेरोस्टोम का होना, यानी एवोल्यूशनरी जब एम्ब्रियो डेवलप करता है तो इकाइनोडर्मेटा में भी जो ब्लास्टोपोर है वो एनस का निर्माण करता है और मानव में भी ब्लास्टोपोर जो है वो एनस का निर्माण करता है। तो इस तरीके से स्टारफिश यानी फाइलम इकाइनोडर्मेटा के सदस्य और मानव, ये दोनों पास पास क्लेडोग्राम के अंदर रखे जाते हैं, ना कि जेलीफिश और स्टारफिश। तो हमें ये बहुत ध्यान रखना होता है जब हम क्लेडोग्राम बना रहे हैं कि हम किन लक्षणों की बात कर रहे हैं। एक दूसरा एग्जाम्पल जो कि बहुत ही अप्रोप्रिएट है, वो ये है कि यदि हम मेटाबॉलिज्म के कैरेक्टर को देखें, किस प्रकार से उपापचय का अगर हम लक्षण को चुनते हैं तो हम ये देखते हैं कि बर्ड्स यानी पक्षी और मैमल ये एक दूसरे के ज़्यादा समीप हैं, क्योंकि दोनों ही होमोथर्मल हैं, दोनों ही गर्म खून के प्राणी हैं, दोनों की जो मेटाबॉलिज्म है वो एक समान है। पक्षी और स्तनीजीव एक दूसरे के अधिक समीप हैं, वह क्रोकोडाइल जो है उनमें कोई संबंध स्थापित नहीं होता है। यदि हम कपाल और हृदय की संरचना को आधार माने तो पक्षी और क्रोकोडाइल अधिक समीप प्रतीत होते हैं और स्थन जो मैमल है वो अलग हो जाता है। तो इससे ये सिद्ध होता है कि जो कैरेक्टर हम, लक्षण हम क्लेडोग्राम को बनाने के लिए चुन रहे हैं वो किस प्रकार से हैं और उनका सही चुना जाना बहुत आवश्यक होता है। तो इसी वजह से क्लेडोग्राम जब सबसे पहले 1966 में विली हेनिंग ने इस प्रकार से एवोल्यूशनरी रिलेशन को बताने के लिए एक सिस्टमेटिक्स क्लैडिस्टिक सिस्टमेटिक को डेवलप किया। तो ये सारे ड्रॉबैक्स इसमें थे, इसी वजह से ये सारी कमियाँ इस प्रकार के सिस्टमेटिक्स में थी या क्लासिफिकेशन में थी। तो इसे 1980 तक इतनी ज़्यादा मान्यता नहीं दी गई, परंतु धीरे धीरे ये समझा गया है कि फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप को दर्शाने के लिए क्लैडिस्टिक जो है वो बहुत ही उपयुक्त प्रकार का वर्गीकी है। टेक्सोनॉमी के अंदर cladistic Taxonomy, जिसमें हम फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप यानी कि उद्विकासीय संबंध को ध्यान में रखते हुए एनिमल्स को हम वर्गीकृत करते हैं, ये ठीक प्रतीत होता है। तो क्लैडिस्टिक्स के बारे में हम ये कह सकते हैं कि cladistic gives emphasis to the presence of shared derived traits rather than physical similarity.